हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है यहाँ पे भारतीय रेलवे की तरफ से जूनियर इंजीनियर का notification आपको देखने को मिलेगा, जिसके अंदर ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इंडिया में कहीं से भी बिलोंग करते हैं बिल्कुल आप एलिजिबल रहेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आपको एक रुपया पे नहीं करना और ये फॉर्म आपका फ्री का देखने को मिलेगा, तो हर कोई बच्चा इसको अप्लाई कर सकता है। अप्लाई का प्रोसेस क्या रहेगा, कौन कौन इसको अप्लाई कर सकता है, पूरा डिटेल में बताऊंगा। इवन मैं आपको इसी वीडियो के अंदर अप्लाई करके दिखाने वाला हूं, तो वीडियो को ध्यानपूर्वक पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। यूट्यूब पे सबसे पहले अपडेट दे रहा हूँ, इसी बात पे यार वीडियो को लाइक कर देना। जो आपका लाइक का टारगेट रहेगा सेवन हंड्रेड प्लस आपको लाइक करवाने हैं। अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को दबा के शेयर करना है बिना कंजूसी किए। और जब भी आप वीडियो को लाइक करते हो हमको मोटिवेशन मिलता है ऐसे बेहतरीन वीडियो बनाने का। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो आप ये वीडियो देख रहे हो उसी वीडियो के कमेंट बॉक्स के अंदर आप अपनी ब्रांच को कमेंट करके बताना कि कौन सी ब्रांच में डिप्लोमा बी बी टेक कर रखा है, कौन से ट्रेड के अंदर I T कर रखा है और आपका पास आउट ईयर कौन सा है। इससे क्या रहेगा कि आने वाली जो नेक्स्ट वीडियो रहेगी वो आपकी ब्रांच और आपकी ट्रेड से रिलेवेंट आपको देखने को मिलेगी और वहाँ पे आप लोगों को फ़ायदा होगा। साथ ही साथ मैंने वीडियो के कमेंट बॉक्स के अंदर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक प्रोवाइड करवा दिया है, जाके इसको ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आपको प्रीमियम टाइप के जॉब का अपडेट फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिल जाएगा। कहीं पे भी एक रुपया आपको पे नहीं करना, बस आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है, जिसका लिंक मैंने इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे दिया है। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दे ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का notification सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने डायरेक्टली notification को डाउनलोड कर लिया है। बेसिकली आपको notification का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ आप टेलीग्राम चैनल पे इसको चेकआउट कर सकते हैं। अप्लाई का क्या प्रोसेस रहेगा उसको मैं आपको पहले बता देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्टली आपको ऑफलाइन अप्लाई करना पड़ेगा, ऑनलाइन अप्लाई आपको नहीं करना। तो मैं आपको पहले बता रहा हूँ ऑफलाइन अप्लाई करना है। जो यहाँ पे notification दिया है इसी notification के नीचे यहाँ पे आप देख पाएंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन फॉर्म दिखेगा। तो ये जो एप्लीकेशन फॉर्म दे रखा है आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म को भरना पड़ेगा। पहले इसको प्रिंट आउट निकलवा लेना है, उसके बाद आप इसको अच्छे से फिल करिएगा। Then फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पे एड्रेस दे रखा है इस एड्रेस पे आपको सबमिट करना है। उससे पहले हम जान लेते हैं notification में क्या चीज़ें मेंशन की गई है। यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिलेगा Railtel corporation of India limited की तरफ से, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंदर एक कार्य करता है। एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे दिया है और जो इसका स्टार्टिंग डेट है अप्लाई का वो स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ग्यारह मार्च से ये स्टार्ट हो चुका है और जो उसका लास्ट डेट आपको देखने को मिलेगा वो इकतीस मार्च तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन के बारे में बात की जाए तो आपको नॉर्थर्न रीजन के अंदर आपकी जॉब लोकेशन आपको देखने को मिलेगी। प्रोजेक्ट चल रहा है ऑपरेशन मेंटेनेंस का, उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। साथ ही साथ बात की जाए यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, आपका जो कॉन्ट्रैक्ट चलेगा वो तीन साल तक आपका कॉन्ट्रैक्ट चलेगा। अगर आप बढ़िया परफॉर्म करता है, कंपनी को अच्छा लगा कि आप अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो आपका कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे एक्सटेंड कर दिया जाएगा एनुअल बेसिस पे, जो कि कब तक चलेगा उसका इन्होंने मेंशन नहीं कर रखा। अच्छा खासा कॉन्ट्रैक्ट आपको देखने को मिलेगा और सैलरी भी बढ़िया रहने वाली है। पोजीशन की बात की जाए तो आपका जो पोजीशन रहेगा कंसल्टेंट इंजीनियर का पोजीशन देखने को मिलेगा। ऑन कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे लिखा है, कॉन्ट्रैक्ट आपका चलेगा, जिसमें आपका सैलरी रहेगा तीस हज़ार रुपये से लेके एक लाख बीस हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से सैलरी रहेगा, जिसके अंदर तीन परसेंट का इंक्रीमेंट आपको देखने को मिलेगा। बारह वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। जॉब लोकेशन आपको देखने को मिलेगी नॉर्दर्न रीजन के अंदर, जो कि यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया है। साथ ही साथ बात की जाए क्वालिफिकेशन के बारे में, तो अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन के अंदर, कंप्यूटर साइंस के अंदर, I T के अंदर, इलेक्ट्रिकल के अंदर, या फिर अगर आपने एम एस सी कर रखा है इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर, या फिर इससे इक्विवेलेंट किसी भी ब्रांच के अंदर अगर आपने बी बी टेक कर रखा है या फिर एम एस सी कर रखा है, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे जो एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है वो आपका दो साल तक का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो कि यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है। अब बात करते हैं यहाँ पे एज लिमिट के बारे में, तो आपका जो एज लिमिट रखा गया है वो अट्ठाईस साल आपका एज लिमिट होना चाहिए। बाकी आपको एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। और ये जो अट्ठाईस साल एज लिमिट दिया गया है जनरल कैंडिडेट के लिए दिया गया है, और अगर आप पी डब्ल्यू एस कैंडिडेट हैं तो मैक्सिमम अट्ठाईस साल तक के कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। वहीं ओ बी सी कैंडिडेट को तीन साल का एज रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा और S C S T candidate को पाँच साल तक का एज रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा। अट्ठाईस में अगर आप तीन जोड़ेंगे और अट्ठाईस में अगर आप पाँच जोड़ेंगे तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ बात की जाए यहाँ पे कि आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। देखिए, सबसे पहले आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। अगर आप शॉर्टलिस्टेड होते हो तो आपका रिटन एग्जाम होगा, then फिर आपका इंटरव्यू होगा। रिटन एग्जाम और इंटरव्यू में से एक चीज़ होगी जो कि कंपनी डिसाइड करेगी। Then फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, जो कि यहाँ पे रेलवे में अब तक होता आ रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे कि आपको अप्लाई कैसे करना है। यहाँ पे नीचे एक फॉर्म दे रखा है, इस फॉर्म को आपको प्रिंट आउट निकलवा लेना है, इसी फॉर्म का निकलवा लेना है, पूरे नोटिफिकेशन का मत निकालना। फॉर्म का निकाल लिया, उसके बाद यहाँ पे आप अपने अपने नेम को डाल सकते हैं, आपका जो भी नेम है, फादर नेम है, डेट ऑफ बर्थ है, एज क्राइटेरिया क्या है, अपनी फ़ोटो को यहाँ पे चिपका दीजिएगा। नॉर्मल सा फॉर्म है, आप इसको अच्छे से फिल कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर क्या है, आपकी ईमेल आईडी क्या है, और ध्यानपूर्वक ईमेल आईडी वही डालना जो कि आप डेली बेसिस पे चेकआउट करते हो, ताकि फर्दर अगर आपका सिलेक्शन हो तो आपको उसी मेल आईडी पे कंफर्मेशन आ जाए कि आपका सिलेक्शन हुआ है। Then फिर यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे, आपको जितना भी एक्सपीरियंस है उसको आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं जो कि यहाँ पे दे रखा है। Then फिर आपको अपने सिग्नेचर को डाल देना है, प्लेस क्या है, डेट क्या है, ये सारी चीज़ें, और सेल्फ अटेस्टेड जो भी डॉक्यूमेंट है यहाँ पे इन्होंने मेंशन किए हैं, इस सारे डॉक्यूमेंट एक इन्वॉल्व में बंद करके आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है स्पीड पोस्ट के द्वारा। कहाँ पे भेजना है यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो कि इन्होंने एड्रेस मेंशन किया है।
इसी एड्रेस पे आपको यहाँ पे स्पीड पोस्ट के द्वारा आपको यहाँ पे सेंड कर देना है, ठीक है। और इससे रिलेटेड आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कुछ पूछना है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मेरे को पर्सनली मैसेज कर सकते हैं टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप पे, लिंक्डइन पे, इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे। सारे लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है, एंड कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आपकी ब्रांच कौन सी है और आपका ट्रेड कौन सा है, ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो आपकी ब्रांच और आपके ट्रेड से रिलेवेंट आपको देखने को मिले। ऑल the very best, जय हिंद।